हे व्हाट्सअप अस्सलाम वालेकुम मैं हूं आपका दोस्त तनवीर मीर और आज मैं शौकत अली स्टेडियम ख्वाजा बाग बारामूला से आप लोगों तक ये छोटा सा प्यारा सा वीडियो पहुंचा रहा हूं। जी हां, जहां पर डीएफए बारामूला के लीग मैच चल रहे हैं और सुपर डिवीज़न का आज मुकाबला खेला जाना था। One of my favourite team Haider FC और one of my favourite player Aqib Sultan Mir Ilu भाई, ये जो इस वक्त स्क्रीन पर दिख रहे होंगे आपको, और कैप्टन भी थे हैदर एफसी के, और इनका मुकाबला आज था सॉकर ओल्ड टाउन एफसी के साथ। तो जिस तरह से आज ये मुकाबला और ये खेल खेला गया, फर्स्ट हाफ में क्या बेहतरीन खेल का मुजाहरा किया सॉकर ओल्ड टाउन एफसी ने। लगातार काफ़ी कोशिशें की की लेकिन सफल नहीं हुए कोई भी गोल दागने में। और हैदर एफसी भी कोई पीछे नहीं रही, इन्होंने भी कुछ कोशिशें की थी लेकिन सफल नहीं रहे। हालांकि थोड़ा सा दबाव जो है वो सॉकर ओल्ड टाउन एफसी के ऊपर ज़्यादा था, क्योंकि हैदर एफसी लगातार जो है वो मुकाबले जीतते आ रही है और टेबल टॉप कर रही है इस वक्त अपने पूल में। और सुपर डिवीज़न का जो ये मुकाबला देखने के लिए जिस तरह से लोग आते हैं और प्यार दर्शाते हैं इस खेल को, जो देते हैं, जो प्यार देते हैं, अपना वक्त निकाल कर मैदान में आते हैं। और ये वक्त, ये समय सिर्फ और सिर्फ उनको पता होता है कि शाम 5:30 बजे यहाँ पर मुकाबले शुरू होते हैं और अपना काम छोड़कर, अपना काम जल्दी से ख़त्म करके वो पहुँच जाते हैं शौकत अली स्टेडियम ख्वाजा बाग बारामूला में। और ये खेल भी ऐसा था कि फर्स्ट हाफ में कोई गोल नहीं आ रहा था और लोग भी सोच रहे थे कि कौन सी टीम रहेगी जो पहला गोल दागने में सफल रहेगी, और खोए हुए थे इस खेल में। लेकिन फिर सेकंड हाफ आता है और सेकंड हाफ में जब साइड भी चेंज होता हो जाते हैं और कुछ स्पेशल डे भी था, था आज का, क्योंकि जो हमारे हैट्रिक बॉय उनके लिए भी स्पेशल था। और आज की हैट्रिक भी उन्होंने जो है वो अपने बच्चे के नाम की डेडिकेट की, क्योंकि शादी के बाद और फादर बनने के बाद उनकी पहली हैट्रिक थी। जी हाँ, मैं मुबारकबादी देता हूँ आकिब सुल्तान मीर यानी कि इलो भाई को, जिन्होंने आज हैट्रिक मारी, वो भी फादर बनने के बाद उनकी पहली हैट्रिक थी। हालांकि जब सिंगल थे, बैचलर थे, काफ़ी परफॉर्मेंस, बड़ी बड़ी परफॉर्मेंस दी है, लेकिन आज का जो है ये हैट्रिक थी, ये कुछ स्पेशल थी। ये दिन था आज का। ये जिस तरह से आपने देखा, ये दूसरा गोल दागने में सफल रहे, काफ़ी बेहतरीन बॉल दी थी शाहिद ने और फिर कंट्रोल किया आकिब सुल्तान मीर ने और गोल दागने में सफल रहे। और ये तीसरा गोल जो पेनल्टी से कन्वर्ट किया और सफल हुए अपनी पेनल्टी जो है वो और अपनी हैट्रिक मुकम्मल करने के लिए ये तीसरा गोल बहुत ज़रूरी था और इसमें भी सफल रहे और डेडिकेट किया आज का जो है ये मैच और ये हैट्रिक अपने बच्चे के लिए। और हम भी चाहते हैं कि आकिब ऐसे ही अभी भी और बेस्ट परफॉर्मेंस देते रहे और बाकियों को भी इंस्पायर करते रहे। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।